नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हैं My Technology Info. तो भाई लोग, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैटेगरीज के ऊपर, क्योंकि वो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी वेबसाइट को ऑर्गेनाइज करने में। एक साइलो स्ट्रक्चर जो होता है वो देने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो वर्डप्रेस में क्या होता था, हमारा वर्डप्रेस में होता है कैटेगरी का कॉन्सेप्ट, लेकिन blogger जहाँ पे यूज करते हैं blogger में कैटेगरी की जगह पे लोग लेबल का यूज करते हैं, लेबल बोलते हैं कैटेगरी को। दोनों में कोई फर्क नहीं है, बस नाम का फर्क होता है, ठीक है। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। फिलहाल मैंने क्या किया, थीम को थोड़ा क्लीन कर दिया। बहुत सारी चीजें इसमें अनवांटेड थी, उतना चीज हमें नहीं चाहिए था, लेकिन बात कुछ ज़्यादा इसमें कुछ टेंशन नहीं है कि मैंने हटाया कैसे, आपको मैं दिखाता हूँ कैसे क्लीन किया है। आपको जाना है अपने थीम पे, यहाँ पर लेआउट में जाने के बाद जो जो चीज़ें आपको चाहिए होंगी वो आप इनेबल कर सकते हैं, बाकी चीज़ों को डिसेबल कर सकते हैं। जैसे कि सभी को मैंने डिसेबल कर दिया है, जो आई जो ब्लैक दिख रहा है वो क्रॉस दिख रहा है, ये डिसेबल हो गया होगा, ठीक है। तो इसमें आप आपको जाके यहाँ पे क्लिक कीजिएगा इस तरह से, तो यहाँ पे इसको शो लिंक लिस्ट को आप यहाँ से हटा दीजिएगा तो ये डिसेबल हो जाएगा, और फिर यहाँ पे जाके सेव कर दीजिएगा। जैसा कि ये सेव हो गया तो ये डिसेबल हो गया है। अब अपने पास क्या है कि मेन कॉन्सेप्ट समझना है कि blogger में कैसे मैप होता है। तो जो ये मेनू देख रहे हैं आप, चार मेनू जो दिख रहा है, इसको भी आप लेबल बोल सकते हैं या फिर उसको आप मेन्यू बोल सकते हैं। लेकिन पर्टिकुलरली कोई, कोई आर्टिकल आप डालते हैं या फिर कोई आर्टिकल लिखते हैं, पोस्ट करते हैं, तो उसी समय वो आर्टिकल किसी न किसी कैटेगरी में जाना चाहिए, तभी जाके एक प्रॉपर जो फॉर्म होता है, जो स्ट्रक्चर, वो मेंटेन होता है। तो आपको मैं एक आर्टिकल पोस्ट करके दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा आर्टिकल के अंदर। आर्टिकल पोस्ट करने से पहले एक चीज़ आपको बता दूं कि आर्टिकल पोस्ट करने के ऊपर मैंने एक बहुत अच्छा वीडियो बनाया, आप उसको देखिएगा। आप चैनल में जाके यहाँ सर्च कीजिएगा, blogger लिखिएगा, ठीक है, blogger लिख के एंटर मारिएगा तो आपको दिखेगा कि एक आर्टिकल ये correct way to do on page SEO on Blogger, बहुत ही अच्छा वीडियो, इसमें सब कुछ मैंने स्टेप बाय स्टेप करके बताया, लगभग तेरह मिनट में कंप्लीट बताया हुआ, उसको फॉलो कीजिएगा। आर्टिकल कैसे पोस्ट करना है, सेम चीज़ को मैं दोबारा नहीं बताऊंगा इसमें, क्योंकि एक ही चीज़ को दोबारा बताने से कोई फायदा नहीं है। तो इस आर्टिकल को जरूर देखिएगा, आर्टिकल पोस्ट करना कैसे है blogger में वो पता चलेगा। फिलहाल मैं एक डमी आर्टिकल पोस्ट करता हूँ, यहाँ पे प्लस सिंबल पे क्लिक कीजिएगा पोस्ट के अंदर जाने के बाद, ठीक है। और यहाँ पे एक मैंने ऑलरेडी एक डमी आर्टिकल रखा हूँ जिसको कि आप पोस्ट कर सकते हैं डायरेक्टली। तो मैं इसको फिलहाल कॉपी कर रहा हूँ यहाँ से, और ये कितना बड़ा आर्टिकल है इसको कॉपी किया, और यहाँ पे जब आएंगे आप तो जैसे आप प्लस पे क्लिक करें तो आपका एक जो ये है वो खुल जाएगा। यहाँ पे ये व्यू खुला हुआ है एच टी एम एल में, तो उसको आप हटा दीजिएगा तो नॉर्मल व्यू में आपको यहाँ पे खुल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद ये इमेज डायरेक्टली नहीं आता, इसको क्लोज कर देते हैं, और ये एक टाइटल जो होता है इस आर्टिकल का दे दीजिएगा आप। और यहाँ पर टाइटल देने के बाद यहाँ पे कुछ ये आप इमेज डाल सकते हैं, everything up to you, fine. और ये होने के बाद मेन चीज़ यहाँ पे लेबल दिख रहा है आपको, लेबल में देखिएगा तो ऐड लेबल का नाम आ रहा है और यहाँ पे पूरा ब्लैंक आ रहा है। अब आपको मालूम चलना चाहिए कि जो आप आर्टिकल लिख रहे हैं वो किस लेवल के अंदर जाएगा, यानी किस कैटेगरी के अंदर जाएगा। अभी फिलहाल देखा जाए तो हमारे साइट पे एक टेक्निकल या टेक्नोलॉजी है, एंटरटेनमेंट है, ये दो मेन मेन्यू सेक्शन दिखा रहा है। लेकिन इसको आप दोनों को कैटेगरी भी मान सकते हैं, दोनों को मेन्यू मान सकते हैं। लेकिन अभी मैं एक तीसरा क्रिएट कर रहा हूँ जिसमें कि मैं लिखूंगा इसको एज ए हेल्थ का, ठीक है। मैंने एक हेल्थ का लेबल बनाया, यानी कि हेल्थ की कैटेगरी बनाई और इस आर्टिकल को हेल्थ के अंदर डाल दिया टिक लगा के, और इसको मैंने सेव कर दिया। यहाँ पे सेव करने के बाद इसको पब्लिश कर दिया। जैसे पब्लिश करेंगे, कंफर्म करेंगे और ये पब्लिश हो जाएगा, ठीक है। जब पब्लिश हो जाएगा तो आप यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे एक पब्लिश हो गया है जो कि यहाँ पे एक हेल्थ दिखा रहा है, यानी कि ये आर्टिकल हेल्थ लेबल के अंदर, हेल्थ कैटेगरी के अंदर ये पब्लिश हो गया है। अब अगर साइट पे जाएंगे आप, रिफ्रेश करेंगे तो आपको ये कहाँ दिखना चाहिए। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जो कि आप कैटेगरी बनाए हैं, अपना ये कैटेगरी बनाया है आपने, इस कैटेगरी के अंदर दिखना चाहिए, करेक्ट। अभी ये रिसेंट पोस्ट के अंदर आ रहा है, ये जो है ये मेन हॉट पोस्ट में आ रहा है जो फ्रंट पे आता है, ठीक है। अगर इमेजेस रहेगा तो यहाँ इमेजेस भी आ जाएगा। और तो उसके लिए क्या करना है आपको कि अब अपने हिसाब से कैटेगरी को ऑर्गेनाइज करना है। तो यहाँ पे जो ये देख रहे हैं आप बिजनेस, बिजनेस को अपन चल के कर देते हैं हेल्थ, ठीक है। जब आप यहाँ पे हेल्थ करेंगे, H E A L T H, health के नाम से, तो यहाँ पे जो बिजनेस लिखा हुआ है ये कैटेगरी है बेसिकली, ठीक है। अगर यहाँ पे आप हेल्थ करते हैं, हेल्थ लिख देते हैं इसको और इसको सेव कर देते हैं, तो हमारा जो ये जो सेक्शन आ रहा है यहाँ पे, इसको अगर रिफ्रेश कीजिएगा तो ये बिजनेस हेल्थ हो जाएगा और उस हेल्थ हेल्थ ये बिजनेस हेल्थ हो गया और इसके अंदर हमारा एक पोस्ट आ गया, ठीक है। तो अब जो है हमने जितने भी आर्टिकल अब हम लिखते हैं, अगला कोई और एक आर्टिकल अब मैं पोस्ट करता हूँ आपके सामने, ठीक है। इस आर्टिकल को मैं यहाँ से उठाता हूँ, डिलीट करते हैं, जाएगा नहीं, यहाँ तक उठाया, इसको कॉपी किया, एक और आर्टिकल यहाँ पे इसको बंद कीजिए, पेस्ट किया, ठीक है। पेस्ट करने के बाद इसका एक कोई टाइटल दे दिया मैंने यहाँ पे, और यहाँ पे अगर आप इसको हेल्थ के अंदर ही डालना चाहते हैं, ठीक है, तो फिर आप इसमें टिक लगा दीजिए। अगर नहीं चाहना चाहते हैं कि हेल्थ में नहीं जाके किसी और में जाए, जैसे कि टेक में जाइए, ठीक है, टेक में जाए तो टेक आपने मेन्यू बनाया हुआ है, यहाँ पे एक नया लेबल बना रहे हैं, यानी कि नया कैटेगरी बना रहे हैं। इसको बनाने के बाद सेव कीजिए और फिर इसको पब्लिश कर दीजिए, ठीक है। पब्लिश करने के बाद कंफर्म कर दीजिए। अब ये क्या है, ये टेक में चला गया। अब अपने पास वेबसाइट पे, अपने वेबसाइट पे टेक नाम की कोई कैटेगरी है या नहीं है वो हमें देखना पड़ेगा। फिलहाल ये रिसेंट में जाएगा क्योंकि रिसेंट मतलब है ये ऑटोमेटिकली पुल करता है, रिसेंटली जो पब्लिश हुआ है लेटेस्ट वो ऑटोमेटिक पुल करेगा। लेकिन यहाँ पे कोई हमारे पास टेक का कोई सेक्शन नहीं बना हुआ है, लेकिन अगर टेक लिंक पे कोई क्लिक करे तो वो जो है वो टेक वाले जितने आर्टिकल्स हैं वो आने चाहिए, करेक्ट। ऑफिशियली यही इसका नियम है। तो अब अपन जाएंगे यहाँ पे और हेल्थ फैशन की जगह इसको हम टेक में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। T E C H tech title दे देते हैं और यहाँ पे फैशन को टी सी एच टेक कर देते हैं। बाकी तीन और ये जो है वो छोड़ दीजिएगा, इसको टच नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये देख देख, एक तरह देखा है तो सी एस एस है, स्टाइलिंग है, ग्रिड हाइफन स्मॉल, ये छोटे ग्रिड का कोड लिखा हुआ है जो कि यहाँ पे ऑलरेडी मैप है, ठीक है। तीन आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, तीन की जगह एक या फिर दो या फिर तीन करके, अगर आप पांच आर्टिकल डाल रहे हैं तो पांच में से तीन ही दिखा रहा है तो समझ लीजिए कि यही तीन है, जिसकी वजह से तीन दिखा रहा है। अगर पांच दिखाना है तो आप यहाँ पांच कर सकते हैं, ठीक है। इसको सेव कर दीजिए। इसको जैसे आप सेव करेंगे तो अब आपके फ्रंट पेज पे जो है दूसरा वाला यानी कि फैशन वो है अब टेक में कन्वर्ट हो जाएगा, और वो एक आर्टिकल जो हमने टेक कैटेगरी में पोस्ट किया था वो हमारा इस फैशन के अंदर आ जाएगा, टेक के अंदर आ जाएगा। यहाँ पे अभी तीन ग्रिड दिखा रहे हैं तो इसलिए तीन वहां पे लिखा हुआ था। अगर वहां पांच करते हैं, छह करते हैं तो एक रो नीचे और भी आ जाएगा, ठीक है। ये सिंपल कॉन्सेप्ट है उसके अंदर डालने का। अब अगर कोई बंदा टेक पे क्लिक करता है, ठीक है, तो उसको सिर्फ वही सारे पोस्ट दिखने चाहिए जो टेक कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। यही एक नॉर्मल कॉन्सेप्ट है। अब यहाँ पे जो आप देख रहे हैं टेक में व्यू ऑल का ऑप्शन, ठीक है, इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो एक यूआरएल ऊपर दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे मैक्स रिजल्ट पांच दिखा रहा है, ठीक है। ये हार्ड कोडेड वैल्यू है, ये हमेशा पांच नहीं रहेगा, इसको बढ़ाया घटाया जा सकता है। अभी फिलहाल पांच आर्टिकल होता तो पांच आर्टिकल यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपने ये जो लिंक बनाया है, इस लिंक को कॉपी कीजिएगा जो आपने, उसके बाद जाइएगा अपने blogger में और जो मेनू सेक्शन आपने जो बनाया था, मेन मेनू लिंक लिस्ट, ठीक है, इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पर क्लिक करने पर टेक वाले को एडिट कीजिएगा और टेक वाले में इस वाले पाथ पे यानी कि यूआरएल पे जाके सेव कर दीजिएगा और इसको सेव। ये सेव होने के बाद आप अपने blogger को रिफ्रेश कीजिएगा। अभी तो फिलहाल होम पेज पे जाइएगा। जब आप होम पेज पे आ जाएंगे यहाँ से, तो अब जब टेक पे क्लिक करेंगे आप तो आपको सिर्फ टेक का आर्टिकल दिखाई देगा, ये ग्रिड व्रिड हट जाएगा सब कुछ, ठीक है। अब देखिए टेक में सिर्फ एक आर्टिकल जो है वो दिखा रहा है। अभी अगर आप टेक में एक और आर्टिकल पोस्ट करते हैं जाके तो फिर आप उसको भी देख पाएंगे उस टेक के अंदर, ठीक है। एक और आपके लिए पोस्ट कर ही देता हूं मैं, ताकि जो है वो समझ में आ जाए कि क्लियरली कि क्या चल क्या रहा है, कहानी क्या है अंदर, ठीक है। यहाँ पे ये गया, यहाँ पे पेस्ट किया और एक इसका कोई डिस्क्रिप्शन दे दिया, ठीक है। और यहाँ पे टिक, अभी जो नया नहीं बनाना, टिक जो ऑलरेडी बना हुआ उसी में टिक लगा देना उसको। टिक लगाने के बाद सेव कीजिए एंड इसको पब्लिश कीजिए एंड इसको कंफर्म कीजिए, डन। अब ये कंफर्म हो गया। अब यहाँ पे blogger पे जाइए, होम पे जाइए। होम पे जाने के बाद अगर आप टेक वाले सेक्शन पे क्लिक करते हैं तो कितने दिखने चाहिए आपके हिसाब से बताइए? दो दिखने चाहिए, ठीक है। अगर आप क्लिक किया टेक पे तो आपको दो यहाँ पे दिख रहे हैं। तो ये कॉन्सेप्ट है कि अपने आर्टिकल्स को कैटेगरी वाइज कैसे ऑर्गेनाइज करना है। सिंपल होम पेज पे गए, यहाँ पे क्लिक किया, अब आपका होम पेज पे दिख रहा है, जो भी हॉट में जो भी लिखा हुआ है कोड वो यहाँ पे दिखाई देगा। ये जो टिकर्स का जो था वो ऑटोमेटिक देख रहे हैं कि जितने भी आर्टिकल पोस्ट हो रहे हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो तीन हमने पोस्ट किया, वो तीन इसमें दिखाई दे रहा है। बाकी जो है हेल्थ के अंदर हमने एक डाला था तो हेल्थ में एक आ रहा है और टेक में दो आ रहा है। इमेजेज लगाएंगे तो दोनों में इमेजेज भी दिखाई देंगे, ठीक है। और यहाँ पे रिसेंट में आ रहा है तो रिसेंट को एज it is आप छोड़ सकते हैं। हमारा रैंडम पोस्ट में नीचे आ रहा है तो फुटर में जब हम काम करेंगे अगला वीडियो में तो आपको बताएंगे कि फुटर में क्या है। तो हमारे पास अगला में फुटर है, क्रेडिट कैसे रिमूव करना वो है, और ये सोशल मीडिया प्लगइन का सेटअप है। उसके अलावा जो सब्सक्राइब का ऑप्शन होता है, ये सारी चीज़ों पे आगे हम बात करेंगे, ठीक है। तो इतना आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। किसी तरह कोई डाउट हो तो पूछिएगा, और भी किसी तरह कोई डाउट हो तो पूछिएगा, इसमें मैं कवर कर दूंगा। Thank you so much for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye, take care.